प्यार, इश्क और महबबत अगर हमारी दुनिया में किसी भी चीज पे सबसे ज़्यादा कहावते बनी हैं तो वो प्यार पे बनी है अब चाहा रहा चलता कोई आदमी हो या बहुत बड़ा फिलोसोफ क्योंकि हमारी जो आज की कहानी है वो भी ऐसे दो लोगों के बारे है न दूसरी तरफ है नहिना जो बहुत ही स्टूडियस, बहुत ही सिंपल सी लड़ी और दूसरी तरफ यूवराज जो ना सिर्फ हमारी कहानी का हीरो है बल्कि विलन भी है आई आपको दिखाते हैं वालकम तो बंदास यह है आशिक रूम नंबर ट्वेनी वालकम तूसरी तूम ठीको प्रेशर अब आज तो यह फच्ड जोली में आखे गिर रहे हैं लगी डेयर पच्ड नहीं भाई वक्रेश कुदी कटने आगे अनलगी टे है पहशरी है ना पैसा ले इनका चेहरा देख चेहरे की एक लाइन चिला चिला के कह रही है कि मैं फच्ड हूं अनलगी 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 अपने कॉलेज में किसी को कुटाब उठाए कर देखा है कभी नहीं को तवाल वो पूच ज़रूरी हो जा वैसे ही अब आप अप्लान क्या है चीज बढ़ा सब्सक्राइब जाता है कुछ जब जिसके अटोर्या के वाला सान प्रद्नेर्टी अटोर्या मैं आंप एंटर्या जब प्रानाम क्या है वूरा जैनक अब्ली ओहो, संत कबिर जी! वाँ वाँ, वाँ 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 वाँ? अज़ भाई, इंदी मेरा सब्टेटरी सब्जेक्ट है ना? बस सिर्फ पास ओने की रखी है क्यों? तो कोई बात नहीं, नैना बताईगा इसको तो पता ही ही ना? वाँ तेल तेल? मिसी हो ना, कहीं मिसिस होके हमसे मिस तो नहीं हो गई हो कबीर जी, तो हे तो आपने बहुत सुनायोंगे एक काम करो, आज हम सब को एक बढ़िया सा गाना सेनाते हाँ? क्यो हो? क्यो भाई, बताओ ज़रा कौन सा गाना इस पे परफेक्ट सूट करेगा तो हाँ, भाई, भाई, भाई हमाँ कामयाब मुझे जुरू जए सब्स्कीट, जब एकाओ जब्स्कीट, जब्स्कीट, एकाओ जब्सक्ट काना, काना, काना इस नहीं नहीं देखा, तुछ भोली के हम होंगे काम्याब हम होंगे काम्याब वाह हम अपता एक तिन पोड़ेख, बखराँ नंबर वन अरे आप रो क्यो रही है? युबराद सिंखान्या क्या बात है कॉलेज के पहले ही दिन, सारे फचल्ड मुझे नाम से जानते हैं बस स्टार वन गया हूं है, स्टार पाटोग्राफ तू? पेन? सी और ते अगर अपने आप हो इतना ही बड़ा हीरो समझते हो ना तुम तो किसी ऐसे को ढूंड़ो जो तुमारे स्टाइस कहो एन हम शुर इस तॉलिज में ऐसे बहुत से माचो बेवकूफ टाइप्स मिल जाएंगे तुम्हें अपनी ये होशियारी उन पे जमाना ये अपने आपको समझती क्या हो क्या हो रहाया जिराज तुमने फिर से नए स्टुएंट्स को थांग करना शुरू कर किया तो मैं पहले भी इस पात की वार्णिंग दीचाशू स्पेच मत तो सर कंप्लेंट मिली आपको कोई नहीं ना कबीर कबीर इतनी भी क्या जल्दी है थोरा सत्संग का पाठ हमें भी सुनाती जाओ एक्स्क्यूज मी हमें क्लास के लिए देर हो रही है तुम जा सकती हो लेकिन तुम्हारी क्लास तो आज यहां शुरू होगी बात तो हमारी कली पूरी हो जाती अगर प्रफेस्टर पीच में ना ता आई शोड़ना या यह थोड़े जानते तुझे क्यान दे यार लेकिन चानती तो है ना कि मैंस का सेनियर हूं कॉर और प्रफश का रूल है कि फट्चा हमेशा सेे को सल्यूट कर रहे ो neighbours जब जब शालूट मार शालूट मार शालूट मार झाल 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 कबीर कबीर अकेले कहा जा रही हो मैडम अमेभी साथ ने चलोए ना लेडी इस टॉइलेट में अकेले जाना मना आ रूल ने जानती क्या मेल कंपैनियन का साथ में होना जरूरी है रूल है के नहीं रूल है के नहीं रूल है पॉलेज प्रोस्ट्रेक्टरस में लिखा है पड़ा नहीं तुम लोगों ने अचा भाई यह काम करते हैं बचला जातों इसके साथ तो इने थुड़ा पुरह सपोर्ट जाए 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 जूँ क्यों क्यों क्या हो गया वान बत रखाया क्या चुप कियो हो हाँ अवाज नहारी मुझा अब तक चुप थी लेकिन अब नहीं रहूँगी अरे भाई मैं तो डर गया यार यह तो जहासी की रानी निकने कहा है अब तक वह सब करते हैं यह जो तुमने का यह तुम्हारा एगो साटिस्वाई हो जाए लेकिन अब अब तुम लोग अपनी लिमिट क्रॉस कर रहे हो ओ ओ तुम हमें बताओगी कि लिमिट कहां क्रॉस होती है तेरे इतने पास आया तो लिमिट में हूँ या नहीं इतने पास आता हूँ तो होती है अब इतने पास आता हूँ तो होती है ओ क्या है न कभी तेरी आदत सी पड़ गई है यार जब तक तक तुझे तंग ना करूँ तो मुझे खाना हजम नहीं होता जब तक तेरा नेरी डोस नहीं मिलता ना, तो तब है अगराम होने लगते हैं, जी गपराने सकते हैं आदत भी बद्ली जा सकती है और हाजमा भी जार बोडी गाज के साथ गूंबते हो तो अपने आपको बात मर्द समझते हो ना तुम क्या, क्या हुआ, तो मुझे डराओगे अपनी जुटी हिम्मत और मर्दांगी का नाटक ना किसी और को दिखाना अगर असनी मर्द होते ना, तो यूटनी गृतिया हर्कते नहीं करते तुम तो नाव, इब राद की खाना, ग्रोव अप, बी अ मैं, और गेट लॉस्ट पूरा जो देखन मैं चला, पूरा न मिलिया कोई, जो मन खोजा अपना, मुझसे बुरा ना कोई, यह है असली सन, कबीर, जिवराद रस्ती चल गई, लेकिन फबल नहीं गया, अब यह भी चान बाकी है, भाई, भाई जाने देना है, बाद में देख लेंगा, मर्दान की क्या होती है, इसे मैं बताता हूँ, नैना, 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 मर गई, भाई, यार, सब कुछ कहतम हो गया, वो मर जाएगी, यार, और फिर कभी हमें किसी कॉलेग में अड्मिशन भी नहीं मिलेगा, नारा कजियर तो खतम बिलकुट, अरे यार, ची, चल तू यहां से, चल, चल, चल यहां से, चल, चल यार, का यदु, यहां हो गया, यूकाज, यार, लॺ महने तो निहां से पहले 11 स्था, इस देसी को जाएगा, गर वहां सबेगी कुछ गूके या तो, सब्सक्राइब नहें रिवran PhD रुरानahi कोई और यह मन होड़ बंदू बच्षे पुरानत सब्सक्राइब लोग कि लाड़ी एक उड़ा से ने अगते हैं लेला पापा जोड़ोंगा नहीं उसको पुलिस में कंप्लेंड कराऊंगा कौन है वो लड़का कॉलेज का स्टूडेंट है या कोई गुंडामा वाली अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो अरे ये कॉलेज है ये गुंडो का अड़ा पापा प्लीज प्लीज पापा ऐसा कुछ मत कीजिये जैन्तियों डॉक्टर ने क्या कहा था अगर जरा से भी देर हो जाती तो तो मैं जेल पिजवा करी रहूंगा पापा पापा मैं जानती हूं सिचुएशन सीरियस हो सकती थी लेकिन अब अब मैं बिलकुल ठीक हूँ और वैसे भी मैं इस बात को अब बढ़ाना नहीं जाती डरते हम किसे से गलती उसने किया है उसको डरना चाहिए आपकी बेटी हों पापा तरना तो आपने सिखाया ही नहीं न पापा आप उस लड़की को नहीं जानते वो यह सब माँ वो यह सब सिर्फ इसले कर रहा है क्योंकि उसको अटेंशन चाहिए और अगर हम प्लीज रिपोर्ट करेंगे न तो उसे और अटेंशन मिलेगा और वो हमारे पीचा कभी नहीं जोडेगा अगर कल फिर उसने ऐसा कुछ किया तो अगर हम रिपोर्ट फाइल करेंगे न तो उसे ज़रूर करेंगा पापा फ्लीज मैं कॉलिज स्टडी करने के लिए जाना चाहती हूँ मैं नहीं चाहती के मेरी पढ़ाई को कोई भी नुकसान हो देखो बेटी तुम ये बोल सकते हो पर एक बाप उसे माफ नहीं कर सकता जासे तुम्हारी ये हालत जेखकर मेरी के हालत होगी थी I love you पापा पर आप नहीं सिखाया है न माफ करो और भूल जाओ पापा ये वराज भी एक स्टूडेंट है और अगर हम ये पुलीस रिपोर्ट करेंगे न तो उसका करियर उसके पुरी लाइफ पर बाद हो सकती है अगर मैं कंप्लेंट नहीं करूंगी तो उसे वा टेंशन भी नहीं मिलेगा जो वो चाहता है उसे इग्नॉर करना ही बेटर है बापा ये ही उसकी सजा होगी चिला मैठा मन पुचाथी तो मेरी कंप्लेंट भी कर सकता ये मैंने क्या कर दिया ओ गॉड नेना क्या हुआ है क्या हुआ है एक चीज सैंविच और मैना तो, एक वेजटेबल सैंविच और एक कॉफी प्लीज लेना, अभी मैं दे देती हूँ, तुम बाद में मुझे देना नहीं, इट्स ओके, मैं देती हूँ मैं हेल्प कर दू तेक, आज तू दे देगी, लेकिन कल को अगर मैं अकेली हुई तो, क्या करूंगे I have to help myself now इतना बला एक्सिदेंट भी सिम्मत नहीं दोल पाया मैं को नो हुआ हूँ मैं सकर सकता हूँ इसके साथ हूँ यूराच्ट भाई! यूराच्ट के बीस हूँ मत्रहक अधिसत राटि क्या हूँ मत्रहक बदा हुआ मत्रहक नहीं मत्रहक मत्र Gregory नेना? प्रणाओ करते हैं आपके जाए टारी की उमीद उन लोगों से की जाती है जो तुम्हारी लाइफ में इंपोर्टन्स होते हैं मेरी लाइफ में तो क्या? खुद की लाइफ में भी इंपोर्टन्स नहीं रखते हैं इसलिए? यह वो आपके तुम्हारी तुम्हारी ओंप। यह मेरी विज़ए विज़ए लोगोम जाहें तो इसे बदल सकते हैं यह विज़ए बंद कर सकते हैं तोस्ट इस इस नोत राइफ अब नेना जैसे लोगों के लिए यह यह मानना बिलकुल भी पॉसिबल नहीं कि युवराज जैसा कोई लड़का कभी बदल सकते है विट शीव रॉंग कि कभी कभी जिंदगी में हमारी मुलाखात खुद से हो इंफाक वो जो टीनेज से अडल्ट हुट का जो टाइम आता है उसके बीच में बहुती सेंसिटिव टॉनिंग पॉइंट आ और वो जैसे अच्छाईयू से करवा थे नव नेना के जो अच्छे इंटेंशितिंस थे वो उसे घ्राज को सम्धाना बहुत मुश्किल था यव इस विस नॉटवी पॉसली पॉसली पॉट समाव शी वस आज़ एडिट तो प्रेट एड शीड़् एड़ने डॉम आएम ड्रेडि करने दिजी कर दो झाल कर दो » कर दो कर दो कर दो कि वाले वीडियो के लेक्चर ने को जरूर दे देना तो दिन के रिकॉर्टिंग है बहुत इंपॉर्टन पुसे रेफ्रेंस की कोई जरूवत नहीं है एक लेख्रेंस के लिए लेक्षे वाले को मा खड़े लेक्षे बाले के आदे के पैसे देदी है ओके बाय यहां समझते हो तुम अपने आपको रॉबिन हुड हो यह कोई सोचल वोकर मैं मैं कोई चारिटी केस नजर आती हूं क्या तुम्हें वट्यू तिंक अव यॉरसेल्फ मैंने गल्ती किये और उसे सुधारने की कोशिश कर रहा हूँ बस पैसों से खरीद कर गल्तिया नहीं सुधारी जाते हैं और कौन से गल्ती की बात कर रहे हो तुम जो मेरे साथ हुई वो या जो इतने सालों से फिस स्टूड़न्स के साथ करते आ रहे हो वो शाइद मेरे ये प्लास्टर रोज नजर आता है तुम इसले गिल्टी फील कर रह जिनको तुमने चोट पहुंचाई है उनकी चोटे दिखती नहीं है ये और वाद है क्या हुआ जुप क्यूं हो क्या उनके लिए भी बहारिक्षे वाले को पैसा दोगे या कैंटीन वाले को बोलो ऐसे सब के साथ करोगे तुम पता है क्यूं क्यूंकि इतनी हिम्मत नहीं ह युन सबकी नजरों को पेस कर सको तो फ्लीज जस्टॉप अपनी इस वेक दुनिया से बहार निकलो और मुझे शांती से जीने को कि इसके आखों में देखा है नैना थास्ट मी वह पदल चुका है वह खड़ दिन इस सांट में रहता है कि कब तो से माफी मांग सके की मैंने कहा था ना नैना वो बदल चुका है झाल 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 क्या हुआ नैना, क्या सूच रहे हुआ है? समझ में नहीं आ रहा ये सब विवराज नहीं लड़कों को खोश्टेद में बहुत बुरी तरह से रह किया था बस वही बतला निकाल दे वो लेकिन युवराज इतना चुप क्यू है? Enough, guys! एक और बार ऐसर किया ना, तुमें सिदा कंप्लेंड कर दूँगी Now get stop निकलो एहां से निकलो एहां से युवराज युवराज हमारी टेबल पे जगा खाली है युवराज युवराज अगर आज के बाद कोई तुमें तंग करे ना तो नैना के पास आजा वो क्या है ना नैना को बहुत एक्सपीरियंस है युवराज । क्यों कर रहे हो तुम यह सब तुम नहीं तुका था ना कि मैंने इतने लोग you know and then I realized you are right अगर कुछ ठीक करना ही है तो सब के लिए करना है कैसा लगता है जब लोग मजाख उडाते हैं वो लाइन से धक्का दे देना प्लास में तंग करना बेवचा टांग खीचना I need to feel all this नहीं पर वो लोग तुमारी इंसल्ट कर रहे हैं अपनी भडास निकाल रहे थे जो जरूरी भी है क्या तुम क्या तुम ये सब मेरे लिए कर रहे हो नई अपने लिए लेकिन तुमारे कारण जरूर कर रहा हूं क्योंकि अगर तुम मुझे कल डाटती नहीं तो मुझे कभी रिलाईज ही नहीं होता नैना I know ये भी मैं पहले बहुत पार बोल चुका हूं पर इस बार जेनुइनली अपने दिल से बोल रहा हूं I'm sorry It's okay मैंने तुमें माफ किया Friends अपने अपने तुमें झाल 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 क्या हुआ तुम्हे से चले क्यू आए पता नहीं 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 रोज तुम्हे देखता हूँ इस तरह स्ट्रगल करते हुए तो मुझे वही दिनी आजाता है अपने आप से और हेट करने लगाओं मैं नहीं नहीं और अपने आपको हेट मत करो युवराज क्योंकि मैं तुम्हे हेट नहीं करती हाथ ठीक होने के बाद सबसे पहली चीज मैंने यही लिखी थी अपने करते हो अपने करते हैं अपने करते हैं लेकिन मैं तुम्हें डिजर्व नहीं करता और तुम्हारे पेरेंट्स वो तो मुझे कभी भी उनसे मैं बात करेंगे युवराज तुम्हार दिमाग तो ठीक है तुम्हें कैसे भूल गई कि तुम्हें उसने हॉस्पिटल तक पहुंचा थियाना समझ में नहीं आता कि तुम जैसे पड़ी लड़की उसकी जूटी बातों में कैसे आगे क्या पता वो प्यार करने का नाटक कर राओ ऐसा क्यों करेगा वो माँ पुलिस केसे पचने करिए और किस करिए अपने काली करदूतों कुछ चुपाने करिए नैना यूराज जैसे लड़के कभी नहीं बदलते वो पहले तुमसे प्यार करने का नाटक करेगा और तुम भी छोड़ पोचाएगा माँ प्लीस मैंने अपनी आंकों से खुद देखा है वह पहले जैसा नहीरा वह बदल चुपा है माँ और तुम्हारी आंकों पर पट्टी एक पात धान से सुझाएगा जो प्राच को मैं तुम्हारा लाइफ पार्टनर कभी नहीं बनने दूगा इसा है तुम्हारे पैरेंट पिरो ठीक कहरें नहीं बनन bistजा आप जासेड़ाए हैं जैसा काम मैंने किया है उसको पूरा हाग congregation अमेरो ऊपर शक करने कагा लेकिन ये ब्रादühr I. नहीं नहीं, तुम्हीपार अज्चाब जो सब मैंने तुम्हारे साथ किया, सबके साथ किया, में दी रेप्टेशन, कि एवास कोई भी पेरेंट्स अपनी बेटी का हाथ मेरे हाथ में क्यों देंगे तो, क्यों कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, और ही तो ने ना, मैं हमेशा से जानता था कि मुझे अपनी कर्पियों का सिताफ से चुखाना पड़ेगा, तकी नैसे चुखाना पड़ेगा, हमारे प्यार के लिए चुखाना पड़ेगा, ये कभी नही सोचा था, आरूं केया यूपराद, कुछ भी हो जाए, मैं सिर्फ तुम्हारे साथ रहूँगी मैना, इस प्रसमी, अभिश्पास करती हु ना मेरा प्यार कोई टीनेज लव नहीं है, जो आज है और कल खाम मैं अभिश्पास करता हुँगी अपनी पूरी लाइफ तुमारे साथ प्रेंट करना चाहता हुगी अगर अगर यह कुछ प्राइट करने पड़े तो मुझे वही प्रावलम नहीं है तुम्हें पाने के लिए जो करना पड़े मैं करूंगा जो करेंगा अब हुआ अबने तेरें सेे बात करोंगी जो साथाई मुझे नाख में भी नाख में जिखाई करना एम दो आख करूंगा I love you too नमस्ते मैं सिंगाने गुरुप का मैनेजिंग डिरेक्टर धन्राज सिंगानिया और नेयना की कॉलेज का ट्रस्टी भी हूँ आये ना जी आपका अचानत यहाँ ना कहीं मेरे बेटेशे कोई गलते तो नहीं हूँ क्यो राज इसकी तरफ से मैं आप लोगों से माफी मंगना करता हूँ एक्शली गलती मेरी है बिन मादा बेटा है अपने बिजनेस से अटकर कभी इसकी तरफ धिहार नहीं दिया मैंने सही गलत सिखाने का मौका ही नहीं मिला एक वक्त तो सुचा के मैं अपने बेटे को खो चुका हूँ लेकिन जो मैं नहीं कर पाया वो आपकी बेटी नहीं कर जिखाया जब मुझे पता चला के इसने क्या किया है तो सच मारिये मेरा हाथ उठ गया था लेकिन जब इसकी सदा के बारे मुझे पता लगा तो मुझे रियलाइस हुआ कि इससे अच्छे पनिश्मेंट को हो ही नहीं सकती मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है आज पहली बार लड़का सुधर रहा है वो भी इस लड़की के प्यार प्यार इसमें मैं आप लोगों से आपकी बेटी का हाथ मांगने हैं अपने इस नाला एक बेटे के लिए मैं जानता हूं कि इस लड़के में इसी कोई कॉलिटी नहीं है जिसे कि आप अपनी बेटी दे सके आप खुच सोचे जब आपकी समझदार बेटी लिए सचुना है तो इसमें कुछ तो होगा मेरा एक लौता बेटा है अगर मेरे घर में आपकी बेटी बहु बनकर आ जाए तो ये घर कंपलीट हो जाएगा क्याए जिस घर को नेरा जिसी बहु की ही ज़रूत है मैं जानता हूं कि माफी मांगने से नहीं मिल जीए कि मैं उस दिन का इंतिजार करूँगा कि आप लोग मुझे सच मुछ में माप कर दें और तब तक मैं और नैना चाजी की बात तक नहीं करें मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि मैं आपकी बेटी को कोई तकलिफ में बहुता कल्पी से भी बहुता कि मचाल कोई टोक दे इशके जुनुम रुखे नहीं है बावरी सिंगारिया साब दरहसल हमारी बेटी को भी पढ़ना है लिखना है इस लिए प्रॉस्टा वक्ति तो इसका मतलब मैं हां समझू बेबाख भी ये आशके दोन्ट वरी मुझे भी एक वर्किंग बहु ही चाहिए अपर मेरे बिसनेस को कौन सबा लेगा अगर इस नालाक के हाथ में सौप दिया तो ये तो मेरा बचा-कुचा बिसनेस भी डुबो देगा युवराज हो नैना आज बी चीज में साथने पढ़ता है और युवराज आज बी पार्ट टाइम जानिटर का काम करता है ऐक on प्रियार की एक और बहुत बहुत ही अच्छी कहावत है वो खहते हैं कि प्रियार में किसी भी चीज की हद नहीं हो लेकिन नैना और इवराज की जो कहानी है इस कहानी ने इस कहावत को भी जुटला दे प्यूकि इनकी कहानी को देखकर ऐसा लग जा है कि sometimes you don't fall in love, you rise in love well, I will meet you next week with another beautiful love story guys till then, do not forget to fall in love, it's beautiful Bindas, this is Ash, I'll see you next week well hi guys, I hope that you like our stories but still, something about our stories is something that you want to share with us you can tweet us at BindasTV, hashtag this is Ash